महीना अत्यंत कर्म प्रधान, महीना अत्यंत कर्म प्रधान, कम रहेगा लाभ का प्रमाण। स्वप्न अवश्य देखें, उसे पूरा करने में हजार बाधाएं उत्पन्न होगी, लेकिन वह क्षण अधिक सुंदर होगा जब आपके सफलता का डंका बजेगा। इस अंग्रेजी नववर्ष का प्रथम महीना सिंह राशि के लिए सुवर्ण अवसर लेकर आएगा। इसीलिए सिंह जातकों ने अपने काम पर, अपने परिश्रम पर मिलने वाले अवसरों पर मुख्य रूप से ध्यान देना चाहिए। नमस्कार, मैं astroguruma drjyotijoshi आप सभी ज्योतिष प्रेमी एवं अध्ययनकर्ताओं का हार्दिक स्वागत करती हूँ। सर्वप्रथम आपको अंग्रेजी नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। हम जनवरी 2023 महीने के राशिफल को समझ रहे हैं। उसमें आज हम सिंह राशि के जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का शास्त्रोक्त विश्लेषण करेंगे। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाले विशेष उपाय बताऊंगी, इसीलिए वीडियो अंत तक देखें। व्यक्तित्व की दृष्टि से विचार करें तो राशि स्वामी की स्थिति को देखना अत्यंत आवश्यक होता है। सिंह राशि के स्वामी साक्षात ग्रहों के राजा रविदेव है। सिंह अग्नि तत्व की स्थिर राशि है। स्थिरता से निर्णय लेना, योजना बनाना और बाद में उसे कार्यान्वित करना, यह आपका मूल स्वभाव है। अग्नि तत्व की राशि होने के कारण आपके निर्णय ठोस होते हैं, उसी पद्धति से आप कार्यरत रहते हैं। इस महीने के प्रथम पखवाड़े में आपके राशि स्वामी पंचम स्थान अर्थात इष्टदेव के स्थान में विराजमान है। वहाँ गुरु महाराज की अग्नि तत्व की राशि आती है, जिस कारण आपका व्यक्तित्व अत्यंत समृद्ध होगा। सकारात्मक दृष्टि से आप आगे बढ़ते रहेंगे। आप पढ़ाई कर रहे हो, करियर बनाने के लिए प्रयास कर रहे हो तो उसमें आपको सफलता के अवसर बढ़ने वाले हैं। संक्षेप में इस महीने आपका व्यक्तित्व अत्यंत शुभ पद्धति से विकसित होने वाला है, उसका सदुपयोग कीजिए। धन, परिवार, वाणी की दृष्टि से विचार करें तो द्वितीयेश की स्थिति को देखना अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। सिंह राशि के लिए द्वितीयेश बुधदेव होते हैं। वे आपके पंचम स्थान में राशि स्वामी के साथ विराजमान है। राशि स्वामी और धनेश का यह गठबंधन त्रिकोण स्थान में होने के कारण वह लक्ष्मीवर्धक होता है, क्योंकि कुंडली के केंद्र स्थानों को हम विष्णु स्थान और त्रिकोण स्थानों को लक्ष्मी स्थान कहते हैं।
वहाँ से लक्ष्मी जी की प्राप्ति होती है। इस स्थान में राशि स्वामी और धनेश के गठबंधन से आपको धन लाभ होगा। पारिवारिक एकता बनी रहेगी। पारिवारिक कार्य में आप अग्रसर रहेंगे। पारिवारिक कार्यों के संदर्भ में आपकी भूमिका सकारात्मक रहेगी। आपकी वाणी में एक प्रकार की ऊर्जा रहेगी। किसी विषय को जब आप दूसरों के सामने रखेंगे तो उन्हें वह अच्छा लगेगा। हमें भी ऐसा करना चाहिए, ऐसी भावना उनके मन में केवल आपके बोलने से जागृत होगी। यह बात आपकी दृष्टि से अत्यंत सकारात्मक है। पराक्रम परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो सिंह राशि के लिए तृतीय शुक्रदेव होते हैं। वे आपके षष्ठ स्थान में मित्र ग्रह की राशि में मित्र के साथ विराजमान है, जिस कारण स्वाभाविक रूप से आपके परिश्रम की दिशा उचित रहेगी। कई बार हम केवल परिश्रम करते रहते हैं, लेकिन इस महीने आप उचित योजना बनाकर सकारात्मक पद्धति से परिश्रम करने वाले हैं, वही आपके लिए लाभकारी रहेगा। इस बात को ध्यान में लीजिए। वास्तु वाहन भूमि सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो सिंह राशि के लिए इस महीने कई शुभ योग निर्माण होने वाले हैं। जो जातक कई दिनों से वास्तु लेने के संदर्भ में सोच रहे हैं या उस संदर्भ में आपकी कोई योजना हो तो उसे कार्यान्वित करने का यह महीना है। आप नया वाहन भी ले सकते हैं, साथ ही घर के नवीनीकरण के कार्य पर खर्च भी कर सकते हैं। वह खर्च आपके लिए लाभकारी रहेगा। संक्षेप में वास्तु वाहन की दृष्टि से यह महीना आपके लिए अत्यंत लाभकारी सिद्ध होगा, सदुपयोग कीजिए। शिक्षा, संतति, प्रणय की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना सिंह जातकों के लिए लाभकारी कहा जा सकता है। विशेष रूप से फार्मेसी या मेडिकल क्षेत्र में पढ़ाई करने वाले जातकों को इस महीने बड़ी सफलता प्राप्त होगी। अकाउंट, इंजीनियरिंग के विद्यार्थियों के लिए परिश्रम के बाद सफलता ऐसा यह काल रहेगा। प्रेम वीरों को लेकिन इस महीने थोड़ा सावधान रहने की सलाह दी जाती है, क्योंकि प्रेम में धोखा होने की संभावना है। ऐसा धोखा जीवन पर दीर्घकालीन परिणाम करता है, इसीलिए नई मित्रता करते समय थोड़ा सावधान रहिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो कुंडली का षष्ठ स्थान, षष्ठ स्थान में विराजमान ग्रह और षष्ठ स्थान पर दृष्टि डालने वाले ग्रहों की स्थिति का विचार करना आवश्यक होता है। साथ ही राशि स्वामी की स्थिति भी देखनी चाहिए, क्योंकि स्वास्थ्य संबंधित परेशानी निर्माण हो उस समय यदि आपका राशि स्वामी प्रबल हो तो आप उचित पद्धति से उपचार लेकर पुनश्च कार्यरत हो सकते हैं। इन सभी दृष्टियों से विचार करें तो यह महीना आपके लिए बड़ा ही लाभकारी रहेगा। शत्रु की गतिविधियां शुरू रहेगी, लेकिन आप उनका सामना करते हुए उन्नति की ओर आगे बढ़ते रहेंगे। प्रतियोगिता परीक्षाओं में आपने हिस्सा लिया हो तो सफलता के अवसर बनने वाले हैं। संक्षेप में इन सभी दृष्टियों से आपको अत्यंत शुभ परिणाम प्राप्त होंगे, इसीलिए आपने इस शुभ काल का सदुपयोग करना चाहिए। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो नौकरी करने वाले सिंह जातकों के लिए यह काल विशेष सफलता का रहेगा। साथ काम करने वाले सहकर्मियों से आपको उचित सहयोग मिलेगा। वरिष्ठ आपके काम पर प्रसन्न एवं समाधानी रहेंगे, जिस कारण आप नौकरी में बड़ा कर्तृत्व करेंगे। व्यावसायिक जातकों के लिए यह महीना थोड़ा खर्च का, थोड़ा निवेश का और थोड़ा नुकसान का भी हो सकता है। अर्थात किसी व्यवहार में चूक होने जैसा प्रकार आपके साथ होने की संभावना को नकारा नहीं जाएगा, इसीलिए उस दृष्टि से उचित ध्यान रखना चाहिए। कोई भी व्यवहार करते समय एक बार नहीं बल्कि दो बार विचार करें, यह सलाह आपको दी जाती है। विदेश में स्थित सिंह जातकों की दृष्टि से विचार करें तो शिक्षा के लिए, नौकरी के लिए, व्यवसाय के लिए या घूमने के लिए, ऐसे किसी भी कारण से जो सिंह जातक विदेश में है उन सभी के लिए यह काल थोड़ा मानसिक अस्वस्थता का रहेगा। कई बार आपको ऐसा लगेगा कि हमें अपने देश में वापस जाना चाहिए, लेकिन जल्दबाजी में यह निर्णय न ले। यह समस्या भी समाप्त हो जाएगी। आप पुनश्च सफलता की ओर मार्गक्रमण करेंगे। विशेष रूप से प्रथम पखवाड़े में यह इच्छा आपके मन में तीव्रता से उत्पन्न होगी, लेकिन दूसरे पखवाड़े में से पुनश्च स्थिति में बदलाव होगा, इस बात को ध्यान में लीजिए। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो सिंह जातकों के लिए इस महीने कई शुभ संकेत निर्माण होने वाले हैं। राशि स्वामी का पंचम स्थान में होना, इसे हम एक बड़ा शुभ संकेत कह सकते हैं। उसी समय पंचमेश भी स्वराशि में, लेकिन आपके अष्टम स्थान में विराजमान है। अर्थात प्रयास, बाधाएं और संघर्ष के बाद सफलता, ऐसा संकेत पंचमेश द्वारा मिल रहा है। उसी समय भाग्येश अर्थात त्रिकोण का स्वामी केंद्र स्थान में होने के कारण लक्ष्मी नारायण योग निर्माण हुआ है। ऐसे कई शुभ संकेतों से यह महीना भरा रहेगा, जिस कारण आप उन्नति के पथ पर आगे बढ़ते रहेंगे।
कर्म की दृष्टि से विचार करें तो सिंह राशि के लिए मंगल ग्रह राजयोग कारक होता है, क्योंकि वह चतुर्थ अर्थात केंद्र स्थान का और भाग्य अर्थात त्रिकोण स्थान का स्वामी है। इस महीने वो आपके दशम स्थान अर्थात कर्म स्थान में विराजमान है। मंगल ग्रह को दशम स्थान अच्छा लगता है, जिस कारण वह अत्यंत प्रबल अवस्था में है। वहाँ से उसकी चतुर्थ दृष्टि आपके राशि पर, सप्तम दृष्टि आपके चतुर्थ स्थान पर और अष्टम दृष्टि आपके पंचम स्थान पर है। इस अवधि में आपके कर्म की दिशा उचित रहेगी। हार्डवर्क आप सदैव करते हैं, लेकिन इस अवधि में आप स्मार्ट वर्क करने वाले हैं। यह आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
लाभ की दृष्टि से विचार करें तो सिंह राशि के लिए लाभेश बुधदेव होते हैं। वे आपके पंचम स्थान में अर्थात गुरु महाराज की धनु राशि में जाकर निर्बली हुए हैं। जनवरी महीने में उन्हें अंशात्मक बल भी कम है। साथ ही इस अवधि में वे वक्री भी रहेंगे। अठारह जनवरी को वह मार्गी होने वाले हैं। वहाँ से आपके लिए लाभ के अवसर बढ़ने वाले हैं। संक्षेप में, महीने के दूसरे पखवाड़े से लाभ के अवसर आपके लिए निर्माण होंगे। इस बात को ध्यान में लेकर आपने इस महीने के महत्वपूर्ण कामों की योजना बनानी चाहिए ताकि अधिक लाभ प्राप्त हो। व्यय खर्च यात्रा की दृष्टि से विचार करें तो सिंह जातकों के लिए इस महीने खर्च के कई योग निर्माण होंगे। विशेष रूप से वास्तु वाहन के नवीनीकरण के लिए आप खर्च करने वाले हो। उससे भी अधिक व्यवसाय के लिए, शिक्षा के लिए आपका खर्च हो सकता है। संतति के लिए भी खर्च होगा। यह सभी खर्च आवश्यक है, इसीलिए वह प्रसन्नता से करने चाहिए। उसके लिए पैसों की व्यवस्था पहले से ही कर लेनी चाहिए, वही आपके लिए उचित रहेगा। हर दिन एक नया दिन प्रकट होता है और उसके बाद रात होती है, अर्थात दिन के बाद रात और रात के बाद दिन। यह प्रकृति का चक्र है। यह चक्र मनुष्य जीवन पर लागू होता है। फलस्वरूप हर दिन हर किसी के लिए एक जैसा या समान नहीं होता। कुछ दिन शुभ तो कुछ दिन अशुभ, तनावपूर्ण होते हैं। इस दृष्टि से सिंह राशि के लिए दो, बारह और इक्कीस यह दिन शुभ रहेंगे, तो दस, उन्नीस, सत्ताईस यह दिन अशुभ, तनावपूर्ण तथा संघर्ष से भरे रहेंगे।
इसी को ध्यान में रखते हुए आपको इस महीने कार्यों की योजना बनानी चाहिए। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में अत्यंत छोटे-छोटे और बड़ा परिणाम करने वाले उपायों को बताया गया है। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार जनवरी महीने में मकर संक्रांति का बड़ा त्यौहार होता है। आध्यात्मिक दृष्टि से यह त्यौहार बड़ा ही महत्वपूर्ण माना जाता है। इस दिन कुछ छोटे-छोटे लेकिन विशेष उपायों के करने से घर में धन समृद्धि बढ़ती है, सुख शांति निर्माण होती है। इसीलिए संक्रांति के उपाय अत्यंत महत्वपूर्ण माने जाते हैं। विशेष रूप से धन प्राप्ति की दृष्टि से संक्रांत महत्वपूर्ण होती है। उस अनुसार सिंह जातक मकर संक्रांति के दिन लक्ष्मी प्राप्ति के लिए एक अच्छा उपाय कर सकते हैं। उसके लिए आपको बारह कौड़िया, जिसका उपयोग गतकाल में बच्चे खेलने के लिए करते थे, उन्हें आप ले, पहले उन्हें स्वच्छ करें। दूध एवं गंगा जल से आप उन्हें स्वच्छ कर सकते हैं। उसके बाद दिया जलाए। ओम संक्रांतित्याय नमः इस मंत्र का पठन बारह बार करें। उसके बाद उन कौड़ियों को घर के बाहर महत्वपूर्ण स्थानों पर आपको रखना है, जैसे कि अलमारी में, पर्स में, देवघर में, बेडरूम में आप रख सकते हैं। जहां आप काम करते हैं उस स्थान पर भी आप रख सकते हैं। ऐसे सभी महत्वपूर्ण स्थानों पर आपको एक एक कौड़ी रखनी है। यह उपाय आपके लिए अत्यंत लाभकारी सिद्ध होगा। इस पद्धति से जनवरी 2023 यह महीना आपके लिए कैसा रहेगा, इसके मेष से लेकर मीन तक बारह वीडियो हमने इस चैनल पर अपलोड किए हैं। साथ ही वार्षिक राशि भविष्य, शनि परिवर्तन का आप पर होने वाला प्रभाव, ऐसे कुल 36 वीडियो हमने आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। आपकी राशि का वीडियो देखकर आप स्थिति को समझ सकते हैं। साथ ही मित्रों को, रिश्तेदारों को उनकी राशि का वीडियो भेज सकते हैं ताकि यह शास्त्रीय जानकारी उन तक पहुंचे। यह जानकारी यदि आपको अच्छी लगे तो कमेंट सेक्शन में जय ज्योतिष लिखना न भूलें। अगले भाग में हम अगले राशि के लिए यह महीना कैसा रहेगा यह समझने के लिए पुनश्च अवश्य मिलेंगे। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।